Views Today लाइव में आपका स्वागत है। मैं हूं अरुण चिब। अब गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ और जो हैं वो हड़ताल नहीं कर पाएंगे। इसको लेकर गवर्नमेंट ने एक आदेश जारी कर दिया है, जिसमें कोई भी अगर अधिकारी या सरकारी कर्मचारी प्रोटेस्ट डेमोन्स्ट्रेशन करता हुआ पाया गया या स्ट्राइक की उन्होंने, तो उसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई होगी। इसको लेकर सरकार ने कड़े आदेश जो हैं जारी किए हैं। आपको बता दें कि जिस तरह से लगातार सरकारी कर्मचारी अपनी डिमांड को लेकर प्रोटेस्ट धरने पर रहते हैं, प्रोटेस्ट किए जाते हैं, स्ट्राइक पर चले जाते हैं, अब इस चीज़ को रोकने के लिए jammu kashmir गवर्नमेंट ने एक आदेश जारी कर दिया है और इस आदेश में ये साफ कर दिया है कि कोई भी कर्मचारी, सरकारी एम्प्लॉय या ऑफिसर या अधिकारी जो है वो प्रोटेस्ट डेमोन्स्ट्रेशन नहीं कर पाएगा, धरना प्रदर्शन नहीं कर पाएगा। अब ये वर्जित होगा और इसकी वायलेशन करने वाले के खिलाफ जो है सख्त से सख्त कार्रवाई होगी। और ये भी कहा गया है कि अगर आ, इस सारे आ, इस चीज़ को जो है लागू करने के लिए गवर्नमेंट ने jammu kashmir government employees conduct rule 1971 के रूल 20 ब्रैकेट 2 को लागू किया और इसके तहत ये सारे आदेश जारी किए गए हैं कि कोई भी अधिकारी या कोई भी कर्मचारी अब प्रोटेस्ट डेमोन्स्ट्रेशन नहीं करेगा अपनी डिमांड्स को लेकर और ना ही किसी दूसरे एम्प्लॉय को उकसाएगा। अगर इस तरह की गलती करते हुए वो पाया गया, इस आदेश का उल्लंघन करते हुए वो पाया गया, उसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई होगी। और गवर्नमेंट ने यह भी कहा है कि इसे सिर्फ डिक्लेरेटिव ना समझें, और क्योंकि हर बार जो है ये देखा जाता है कि सिर्फ आदेश जारी कर दिया जाता है। पहले भी इस तरह के कुछ आदेश जारी किए गए थे कि आप जो है पार्टिसिपेट ना किया करें, लेकिन फिर भी कर्मचारी जो है अपनी डिमांड को लेकर सड़कों पे उतर आते थे, धरना प्रदर्शन करते थे या काम पे नहीं जाते और अपने ऑफिस प्रीमिसेस में ही वहाँ पर इस तरह के धरने किए जाते थे। लेकिन अब इन चीज़ों को जो है आ, सरकार ने काफ़ी स्ट्रिक्टली लिया है और कहा है कि वो इस तरह की चीज़ें बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं की जाएंगी और उन अधिकारियों के खिलाफ जो है एक्शन लिया जाएगा। और सभी एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी जितने भी विभाग हैं उनके एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरीज को ये आदेश जारी किए कि वो हर एक एम्प्लॉयज़ को इस आदेश के बारे में जानकारी दे दे, ताकि कोई भी जो कर्मचारी है वो अब आगे से प्रोटेस्ट Demonstrations के लिए बिल्कुल नहीं जाएगा। ये कुछ चीज़ें जो हैं बताई गई हैं और अगर इसकी कोई उल्लंघना करता हुआ पाएगा उसके खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन लिया जाएगा। जैसे कि मैं आपको बता चुका हूं, जो इनके अपने रूल्स हैं उसके तहत जो है एक्शन इस समय लिया जा रहा है। इससे पहले भी मैं आपको जानकारी दे दूं कि jammu kashmir गवर्नमेंट ने एक आदेश जारी किया था कि कोई भी जो सरकारी अधिकारी है या कर्मचारी है, इंटरनेट संबंध किस तरह से उसका इस्तेमाल करेगा, उसके बारे में कुछ नियम स्पष्ट किए थे। और ये कहा गया था कि सरकार की जो नीतियां हैं, जो फैसले हैं, यानी पॉलिसीज और डिसीजंस हैं, उनके खिलाफ कोई भी आलोचना नहीं की जाएगी। अलबत्ता ये कहा गया कि आप सरकार की जो स्कीम्स हैं, योजनाएं हैं, उनके बारे में अगर आप लोगों तक जागरूकता फैलाएं और ज़्यादा से ज़्यादा जिससे लोगों को फ़ायदा हो वो आप कर सकते हैं, लेकिन आलोचना बिल्कुल नहीं करेंगे, चाहे वो सरकार का कोई भी फैसला हो या पॉलिसी हो, उसको लेकर पहले ये एक आदेश जो है जारी किया गया था। अब कोई भी धरना प्रदर्शन नहीं किया जाएगा। आपको जानकारी देंगे कि अभी कुछ दिन पहले ही आ, जो एम्प्लॉयज़ हैं वो धरने प्रदर्शन पर जाने वाले थे, चाहे उसमें पेंशनर्स भी थे, लेकिन सरकार के साथ की बातचीत हुई जिसके बाद उन्होंने स्ट्राइक को जो है फिलहाल टाल दिया। और अब उसके बाद ये आदेश भी सरकार ने जारी कर दिया कि आप जो है अब इस पर वो नहीं करेंगे, प्रोटेस्ट Demonstrations पर नहीं जाएंगे। अब काफ़ी परेशानी देखनी है, देखना होगा कि जैसे दूसरे कई विभाग हैं जहां की उनकी अपनी हर एक विभाग की अपनी अपनी परेशानी है, वहां के कर्मचारियों की, जैसे पीएचई के जो विभाग के कर्मचारी हैं, खास करके डेली वेजर्स हैं, उनकी बड़ी समस्याएं हैं कि काफ़ी समय से वो अपनी रेगुलराइजेशंस के लिए डिमांड कर रहे थे। और वहीं पर मैं आपको बताऊं कि कई पॉलिटिकल पार्टी ने भी इस पर प्रतिक्रियाएं दी हैं और उसने प्रतिक्रिया में कड़ी आलोचना की है सरकार के इस फैसले की, चाहे उसमें कांग्रेस हो या सीपीआईएम हो, उन्होंने भी कहा है कि ये गलत है और कोई भी कर्मचारी जो है अपने मन से जो है प्रोटेस्ट डेमोन्स्ट्रेशन के लिए नहीं जाता है, जब उसकी डिमांड नहीं मानी जाती है तभी वो अपने प्रोटेस्ट करने के लिए बाहर आता है और ये उसका हक है, ये उसका राइट है। लेकिन सरकार इस तरह के आदेश जारी करके उनसे उनका ये हक भी छीनने की काम कर रहा है और इससे कहीं ना कहीं एम्प्लॉय को दबाने की कोशिश की जा रही है। ये भी जितनी भी पॉलिटिकल पार्टी हैं उन्होंने अपनी, खासकर जो विपक्षी पार्टी हैं, उन्होंने अपनी ये इस बारे में अपनी प्रतिक्रियाएं दी हैं। लेकिन फिलहाल सरकार ने आदेश जारी किया है कि आप इस आदेश को सिर्फ डिक्लेरेटिव ना समझें कि सिर्फ घोषणा कर दी उसके बाद भूल जाएंगे। इस बार कड़ा एक्शन होगा और जो भी इसकी वायलेशन करते हुए पाए जाएंगे, जो एम्प्लॉयज़, उनके खिलाफ कड़ा एक्शन लिया जाएगा। ये इस बार आदेश में कहा गया है, क्योंकि इस तरह की कई बार आदेश पहले भी जारी किए गए, लेकिन इस बार सरकार ने अपना रुख दिया है कि किसी को भी इजाज़त नहीं दी जाएगी कि सरकार की नीतियों के खिलाफ या किसी तरह की भी अपनी डिमांड को लेकर प्रोटेस्ट डेमोन्स्ट्रेशन के लिए चले जाएं, धरना प्रदर्शन करें, स्ट्राइक करें। अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि बिजली विभाग ने भी पिछले समय काफ़ी जो है प्रोटेस्ट डेमोन्स्ट्रेशन किए थे। आप अब जानते हैं कि कई विभागों के अपने अपने जो वहाँ के कर्मचारी हैं, चाहे उच्च अधिकारी हैं या लोअर रैंक के जो एम्प्लॉयज़ हैं, उनकी अपनी अपनी समस्याएं हैं, अपनी डिमांड्स हैं जो अभी तक सरकार ने पूरी नहीं की हैं। उसको लेकर आए दिन वो धरना प्रदर्शन करते रहते हैं।
लेकिन अब सरकार ने तय कर लिया है कि इस तरह के धरना प्रदर्शन और स्ट्राइक नहीं होने दी जाएंगी। इसको लेकर ये आदेश जारी किया है और जो आदेश के खिलाफ इसकी वायलेशन करेगा उसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी।